हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल शिव कोचिंग क्लासेस पर स्वागत है। और आज टेंस में चर्चा करने वाले हैं future indefinite tense. आपका जो प्रेजेंट indefinite tense है, पास्ट indefinite tense, तो ये चीजें मैंने पढ़ा दी हैं। आपको कहाँ मिलेगा तो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, शिव कोचिंग क्लासेस चैनल में आप जाएंगे, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, तो वहां से आप देख लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं future indefinite tense. इसको हम बोल सकते हैं सिंपल future tense, सामान्य भविष्य काल। ठीक है ना, टोटल टेंस बारह हैं, बारह टेंस में आज हम तीसरा पढ़ रहे हैं future indefinite tense, सामान्य भविष्य काल। ठीक है ना, या सिंपल future tense. इसकी यदि पहचान की बात की जाए तो जिस वाक्य के अंत में गा, गे, गी आदि आए तो वह future indefinite tense का वाक्य कहलाता है। तो देखिए, आप किसी भी क्लास में ट्रांसलेट करने को आता है और सीधा हिंदी दिया रहता है, बोल देता है ट्रांसलेट टू English, तो वहां पर आपको पहचानना है कि इसमें से कौन सा वाक्य जो है future indefinite tense का है। तो जिस वाक्य के अंत में गा, गे, गी आदि आए, जैसे वह विद्यालय जाएगा, वह खाना खाएगा, वह खाना पकाएगा, वह दौड़ेगा, है ना, वह स्कूल नहीं जाएगा, ठीक है, सीता नाचेगी, है ना, सीता खाना पकाएगी, सीता गाड़ी चलाएगी। ऐसे कोई भी व्यक्ति हो सकता है, नाम हो सकता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन हो सकता है, उसके आधार पर जो वाक्य होता है उसके अंत में यदि गागेगी शब्द आ जाए तो वह जो है वाक्य future indefinite tense का कहलाता है। क्लियर है ना। यदि इसमें हेल्पिंग वर्ब की बात की जाए तो इसमें शैल और विल का प्रयोग होता है, शैल का प्रयोग और विल का प्रयोग, दो हेल्पिंग वर्ब है। साथ ही इस हेल्पिंग वर्ब की बात की जाए तो किसी भी प्रकार का सेंटेंस हो, चाहे अफर्मेटिव, चाहे निगेटिव, चाहे इंट्रोगेटिव, मतलब साधारण वाक्य, प्रश्नवाचक, चाहे नकारात्मक, किसी भी प्रकार का वाक्य होगा, सभी में शैल will का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो शैल will का प्रयोग हम तीनों प्रकार के वाक्यों में करेंगे, चाहे अफर्मेटिव हो, चाहे निगेटिव हो, चाहे इंट्रोगेटिव, चाहे साधारण, चाहे नकारात्मक, चाहे प्रश्नवाचक, सभी प्रकार के वाक्यों में हम शैल will का प्रयोग करेंगे। यदि शैल will का प्रयोग की बात की जाए कि किन कर्ताओं के साथ शैल का प्रयोग होता है, तो आज की डेट में उसे सामान्य बोलचाल में स्पोकन English की बात की जाए तो आप लोग पढ़े होंगे या नहीं पढ़े तो समझें कि जो शैल will का प्रयोग होता है उसमें से समान बोलचाल में सभी के साथ विल का प्रयोग कर देते हैं, सभी के साथ विल का प्रयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं सामान्य बोलचाल में स्पोकन English में। जैसे आई के साथ भी विल का प्रयोग कर सकते हैं, बी के साथ भी विल का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन कुछ ग्रामर पोर्शन के आधार पर हम पढ़ाई कर रहे हैं जो एक निश्चित रूल्स के आधार पर। तो यदि शैल की बात की जाए तो शैल का जो प्रयोग है आई बी के साथ किया जाता है। किसके साथ? आई बी के साथ। लेकिन कुछ कंडीशन है, जैसे मैंने यहां पर लिख रखे हैं, एक तो कमांड, प्रॉमिस, ठीक है, थ्रेटनेट, डिटर्मिनेशन, कंपल्सन, मतलब आदेश हो, किसी को आदेश देना हो, आदेश देना हो और ही सी it है तो वहां हम शैल का प्रयोग ही सी it या सिंगुलर नंबर के साथ भी कर सकते हैं। प्रतिज्ञा या बाधा हो तब पर भी हम वहां ही सी it और आई आई के साथ तो मान लीजिए करना ही है, दे, यू, इनके साथ भी हम कर सकते हैं। यदि धमकी दे रहे हो, जैसे मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, ठीक है, तो वहां पर जो है हम ही सी इट के साथ शैल का प्रयोग कर सकते हैं। यहां पर डिटर्मिनेशन, दृढ़ संकल्प हो, तब पर भी हम शैल का प्रयोग आई बी को छोड़कर अन्य कर्ता के साथ कर सकते हैं। यहाँ पर अनिवार्यता, कोई चीज निश्चित हो कि अनिवार्यता है, ये चीज करना ही है, तो यहाँ पर मैंने वैसे लिखा है कि आदेश हो, प्रतिज्ञा हो, धमकी हो, दृढ़ संकल्प, अनिवार्यता होने पर अन्य कर्ताओं के साथ किया जाता है शैल का प्रयोग। क्लियर है ना? आई बी के साथ साधारण वाक्य, नॉर्मल वाक्य में हम शैल का प्रयोग करते हैं, लेकिन जब किसी को धमकी दे रहे हो, प्रतिज्ञा दे रहे हो, प्रतिज्ञा ले रहे हो, या हम कोई काम को अनिवार्य समझ रहे हो, या दृढ़ संकल्प हो रहा हो, तब वहां पर जो है ही सी it you दे के साथ हम शैल का प्रयोग करते हैं। क्लियर है ना? वैसे तो आपको याद रखना है शैल का प्रयोग आई बी के साथ और विल का प्रयोग ही सी इट है ना, दे यू एनी नेम या सिंगुलर नंबर, इनके साथ हम विल का प्रयोग करते हैं। लेकिन इसका अपोजिट क्या है कि यदि धमकी हो, प्रतिज्ञा हो और अनिवार्यता, दृढ़ संकल्पता हो, इस आधार पर हम he she it they you के साथ भी शैल का प्रयोग करते हैं। चीजें क्लियर है ना? आपको सिंपल याद करना, आई बी के साथ शैल, अन्य कर्ताओं के साथ विल। किंतु यदि धमकी हो, समझ रहे हो ना, या प्रतिज्ञा हो, तो तब हम यहां पर देखिए शैल का प्रयोग ही सी इट के साथ कब करेंगे, he she it they you है ना, किसी नेम के साथ कब, जब प्रतिज्ञा हो, धमकी हो। लेकिन याद रहे कि जब भी आप विल का प्रयोग कर रहे हैं, विल का प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन विल का प्रयोग तो आपको पता है ही सी इट इनके साथ होता है, लेकिन यदि प्रतिज्ञा, धमकी, तब हम विल का प्रयोग आई बी के साथ भी कर सकते हैं। ऐसे ही चीज याद रखना, जिस प्रकार से शैल का प्रयोग इस कंडीशन पे इनके साथ किया जा सकता है, उसी प्रकार विल का प्रयोग इन कंडीशन पे आई बी के साथ भी कर सकते हैं। क्लियर है ना, चीजें समझ गए? शैल का प्रयोग आई बी के साथ, विल का प्रयोग he she it they you any name. लेकिन इस प्रकार के कंडीशन जब हो तो हम, तब हम विल का प्रयोग आई बी के साथ कर सकते हैं और शैल का प्रयोग student he she it they any name you your you आदि के साथ भी कर सकते हैं। क्लियर है ना? तो शैल और विल का प्रयोग कहां करेंगे ये आपके माइंड में हो जाना चाहिए। यदि मैं नोट की बात करूं तो इसमें एक आपको नोट क्या याद रखना है कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्रयोग करेंगे, नोट, ठीक है ना। नोट में क्या लिखना है कि इस टेंस में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्रयोग करते हैं, इस टेंस में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्रयोग करते हैं।
क्लियर है ना? वर्ब का कौन सा फॉर्म? केवल फर्स्ट फॉर्म ही प्रयोग करते हैं स्टूडेंट। क्लियर है? तो ये आपका हो गया सामान्य जानकारी किसका, future indefinite tense का। अब इसमें केवल एक चीज आपको याद रखना, फार्मूला। फार्मूला ही जान होता है स्टूडेंट। फार्मूला यदि आपसे बनता है तो ट्रांसलेट आसानी से कर पाते हैं। फार्मूला के आधार पर ही आप कहीं भी English बोलना चाहें तो बोल सकते हैं। तो फार्मूला सबसे पहले हम बात करेंगे affirmative sentence. Affirmative, A double F I R M A T I V E, मैं पूरा लिख रहा हूं अफर्मेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव सेंटेंस का होता है अर्थ साधारण वाक्य। जब भी आप साधारण वाक्य का आप फार्मूला बनाएं तो सबसे पहले आप लिखें सब्जेक्ट। क्या लिखें स्टूडेंट? सब्जेक्ट। यदि हेल्पिंग वर्ब लग रहा है जैसे शैल will, तो शैल will लगेगा फिर, ठीक है। जैसे अभी आपने इसके पहले वीडियो देखे होंगे जो आपका पास्ट इंडिफिनिट है और प्रेजेंट इंडिफिनिट, उसमें जो है अफर्मेटिव सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं यूज होता है, ठीक है ना। तो सब्जेक्ट प्लस शैल will, ये हेल्पिंग वर्ब हो गया। इसके बाद वर्ब का कौन सा फॉर्म लग रहा है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो फर्स्ट फॉर्म लग जाएगा। इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आता है, ऑब्जेक्ट। इसके बाद यदि अदर वर्ड है तो अदर वर्ड, और इसके बाद फुल स्टॉप। क्लियर है? ये आपका हो गया कौन सा अफर्मेटिव सेंटेंस। यहां पर जो आपका सब्जेक्ट है वो करता है शैल will, यहां पर क्या है आपका, तो शैल will है हेल्पिंग वर्ब। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म मतलब क्रिया का पहला रूप, ऑब्जेक्ट मतलब कर्म, अदर वर्ड, अदर वर्ड मतलब अन्य जो शब्द हो सेंटेंस में उसको लिखते हैं। यदि ये बात की जाए निगेटिव की, N E G A T I V E, negative sentence, ठीक है, निगेटिव सेंटेंस। निगेटिव सेंटेंस में स्टूडेंट ध्यान रखना है कि बस कुछ नहीं करना है, शैल will के बाद नाट लगा देना है। तो सबसे पहले आपको लिखना क्या है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद आपको लिखना है शैल will, और शैल will के बाद आपका जुड़ना चाहिए नाट, फिर आपका जुड़ेगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर जुड़ेगा ऑब्जेक्ट, फिर आपका जुड़ेगा अदर वर्ड, इसके बाद आपका जुड़ेगा फुल स्टॉप, ठीक है ना। ये अदर वर्ड है, ठीक है, अदर वर्ड है। ये आपका हो गया negative sentence. Negative sentence clear हो गया। अब आपको समझना है इंट्रोगेटिव। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में ध्यान रखना है कि दो प्रकार के वाक्य हो सकते हैं। इंट्रोगेटिव की बात कर रहा हूं, I N T E double R O G A T I V E. Interrogative मतलब होता है प्रश्नवाचक, ध्यान देना है आपको, ठीक है। सबसे पहले अपन क्या करेंगे कि जो भी आपका हेल्पिंग वर्ब है, जैसे शैल will है, शैल और विल है, उसको पहले लिखेंगे। इसके बाद आपको लिखना है सब्जेक्ट, इसके बाद आपको लिखना क्या है स्टूडेंट, सब्जेक्ट। इसके बाद आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद आपका रहेगा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, फिर आपका रहेगा अदर वर्ड, और इसके बाद क्वेश्चन मार्क्स रहेगा, ठीक है ना। लेकिन याद रहे जैसे when, where, what यदि बीच में हो, कैसे, वह कहाँ जाएगा, तो जब कहाँ शब्द वाक्य के बीच में हो, जब कहाँ शब्द वाक्य के बीच में, क्यों शब्द वाक्य के बीच में हो, कब शब्द वाक्य के बीच में, मतलब क्वेश्चन वर्ड जब वाक्य के बीच में हो तब हम क्वेश्चन वर्ड को पहले लिखते हैं। तो क्वेश्चन वर्ड होता है डब्ल्यू एच वर्ड, ठीक है, डब्ल्यू एच वर्ड होता है कि नहीं, और फिर हम लगा देंगे सेल will, क्या लगा देंगे, सेल will, फिर लगा देंगे सब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट हो गया, फिर लगा देंगे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर लगा देंगे ऑब्जेक्ट, और फिर लगा देंगे अदर वर्ड, ठीक है, और फिर क्वेश्चन मार्क। क्लियर है ना स्टूडेंट? ये वी का फर्स्ट फॉर्म मतलब वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, एस मतलब सब्जेक्ट, ओ मतलब ऑब्जेक्ट हो गया। जब भी डब्ल्यू एच वर्ड वाक्य के बीच में हो, हम सारे एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। जब डब्ल्यू एच वर्ड बीच में हो तब उस डब्ल्यू एच वर्ड को हम English ट्रांसलेट करते समय सेंटेंस के पहले लिख लेते हैं। क्लियर स्टूडेंट, इतना क्लियर हो गया? तो इस प्रकार से अब एक और आपको क्या समझना है कि जब भी ऐसा वाक्य आ जाए कि निगेटिव भी हो, निगेटिव भी हो और इंट्रोगेटिव दोनों हो, ठीक है ना, I N T E double R O, ठीक है, इंट्रोगेटिव मतलब प्रश्नवाचक नकारात्मक दोनों वाक्य हो, ठीक है ना, निगेटिव भी हो और इंट्रोगेटिव भी हो, पूरा लिख देते हैं मीनिंग, इंट्रोगेटिव भी हो, प्रश्नवाचक भी हो और नकारात्मक भी हो, तब क्या करते हैं, तो ध्यान देना है इस चीजों में। पहले आपको क्या करना है कि सेल will का प्रयोग तो करना ही करना है, सेल will, फिर लगा देना है सब्जेक्ट, इसके बाद लगा देना है नॉट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और फिर लगा देना ऑब्जेक्ट, और फिर लगा देना अदर वर्ड, और फिर क्वेश्चन मार्क्स, ठीक है। अब ये इतना ध्यान रहे, कभी-कभी आपको ऐसा भी मिल जाएगा, है ना, सेल will plus not, ठीक है, फिर सब्जेक्ट मिलेगा, तो आप कंफ्यूज मत होना कि सर वहां पर हमें तो गलत पढ़ा दिए थे, ऐसा नहीं होता, ऐसा भी कहो ये दोनों ठीक है। लेकिन जब W H word, W H word बीच में हो तो ध्यान रखना स्टूडेंट, डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होगा। बस इतना यदि आप लोग समझ गए होंगे तो आपसे पूरा ट्रांसलेट इस सेंटेंस का बिल्कुल बन जाएगा, है ना। मतलब कहने का मतलब जो आपका future indefinite tense है और जो भी सेंटेंस आएगा इस टेंस का, तो पूरा तरह से आप क्या कर सकते हैं, ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो सेल will यहाँ पर sorry S H A double L है ना, एस एच, यहाँ पर मैंने मीनिंग गलत लिखा है, S H A double L है। तो याद रखना है कि जब भी प्रश्नवाचक और नकारात्मक आए तो पहले आपको जो भी हेल्पिंग वर्ब है पहले लिखेंगे, इसके बाद अपन सब्जेक्ट लिखेंगे नॉट, या आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन जब डब्ल्यू एच वर्ड बीच में हो तो डब्ल्यू एच वर्ड हमेशा हमेशा पहले लिया जाता है। इतना आप लोग माइंड में सेटअप कर लीजिए कि डब्ल्यू एच वर्ड यदि दिख गया तो डेफिनेट है उसको हम सबसे पहले लेंगे। क्लियर? चलते हैं अब एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, तभी आपको पूरा क्लियर हो जाएगा।
तो ये रहे कुछ हिंदी वाक्य, इनके हमको ट्रांसलेशन करना है। तो चलिए देखते हैं, पहला, वे खाना पकाएँगे, ठीक है ना। वो एक क्या मिस हुए, तो दे। सबसे पहले अपन को सब्जेक्ट, पहले तो यहाँ देखना है कि साधारण वाक्य है, तो वे खाना पकाएँगे, तो दे के साथ क्या लगता है, will, they will, ठीक है ना। क्या खाना पकाना, क्या मिस पकाना, तो cook, C double O K, they cook food, food मतलब होता है भोजन, तो वे खाना पकाएँगे, they will cook food. इतना क्लियर हो गया। Mohan, M O H A N, Mohan, ठीक है ना। मोहन के साथ क्या लगेगा, विल लगेगा। मोहन विल, क्या मिस चलाना, drive, D R I V E, drive गाड़ी, a van, drive a van, Mohan will drive a van, ठीक है। अगला, मैं विद्यालय नहीं जाऊँगा, तो आई हो जाएगा। आई के साथ क्या लगता है स्टूडेंट, शैल, तो आई शैल, निगेटिव है ना, तो शैल के बाद लगता है नॉट, ठीक है ना। अब आपको याद रखना है, ठीक है, मैंने यहाँ पे कराया, देख सकते हैं आप लोग कि सब्जेक्ट के बाद शैल will plus not, फिर वर्ब का first form plus object, clear है ना। तो यदि आपको फार्मूला यदि क्लियर है तो आप आसानी से कर पाएँगे। तो आई शैल not, क्या मिस जाना, गो, कहाँ जाना, स्कूल, तो I shall not go to S C H double O L, मैं विद्यालय नहीं जाऊँगा। हम क्यों नहीं जीतेंगे, अब क्यों शब्द जो है बीच में आ गया, तो पहले हम लगा लेंगे why, why, हम, why shall, फिर आप चाहे नॉट यहाँ पर लगाएँ चाहे सब्जेक्ट के बाद लगाएँ, कोई दिक्कत नहीं। Why shall not, हम क्यों नहीं जीते, why shall not we win, ऐसा भी लिख सकते हैं, या क्वेश्चन मार्क यहाँ पे, या why shall not be not win, why shall we not win, ऐसा why shall be not win, ऐसा भी हम कर सकते हैं, या why shall not be win, हम क्यों नहीं जीतेंगे। क्लियर है। हम मैच जीतेंगे, यहाँ पर सर्टेनली है, निश्चितता है, तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, तो ही के साथ लगा देंगे विल, यह निश्चितता है ना, और जब भी निश्चितता हो तो हम ही के साथ लगा सकते हैं विल, ठीक है। वैसे तो सामान्य बोलचाल में हम सभी के साथ विल लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। लेकिन कुछ पुराने बुक्स में अभी भी रूल्स दिए हुए हैं, उन्हीं के आधार पर अभी भी पढ़ाई चल रहा है। तो certainly, certainly he will certainly, वह निश्चित ही आएगा, है ना। सॉरी, हम मैच जीतेंगे, we will certainly, तो ऐसा करते हैं, हम मैच जीतेंगे, we will win the match, ऐसा ये सर्टेनली निश्चित, सर्टेनली नहीं निश्चित, निश्चित शब्द नहीं है, जैसे यहाँ पर है वह निश्चित ही यहाँ आएगा, तो he will certainly सर्टेनली आएगा तो कम, यहाँ आएगा तो हेयर, ठीक है। तो ये हो गया, वो निश्चित ही यहाँ आएगा तो he will certainly come here. यहाँ भी हम मैच जीतेंगे, क्लियर है। तो बी, यहाँ पर थोड़ा सा मैंने गलती कर दिया, बी विल होगा, ठीक है ना। तो we will, हम मैच जीतेंगे, बी विल विन, क्या में जीतना, विन द मैच, बस ये होगा, we will win the match हो गया। हम का मतलब होता है वी, और मैच यानी यहाँ पर मैच हो गया, जीतना विन, और विल क्या है आपका हेल्पिंग वर्ब, तो we will, we will win the match, W I N win, win the match, clear है। तो इस प्रकार के वाक्यों से आप आसानी से कर पाएँगे। और कई सारे वाक्य हैं कि वह निश्चित ही दौड़ में जीतेगा, तो he will certainly win the race, ठीक है ना, he will certainly win the race, वह निश्चित ही मैच जीतेगा। हम जल्द ही निर्णय लेंगे, we will take a decision very soon, ठीक है ना। इसको आप लोग सीख लें, क्योंकि ऐसे बोलचाल में भी शब्द का प्रयोग हम कर सकते हैं। हम जल्द, हम जल्द ही निर्णय लेंगे, इसका क्या होगा स्टूडेंट, तो बता सकते हैं। तो वी मतलब हम, ठीक है, और हम सेल लगा सकते हैं यहाँ पर, या बिल लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं ना, कभी बिल लगा देंगे कभी गलत नहीं होता, समान बोलचाल में बिल लगा सकते हैं, लेकिन अपन सेल लगा रहे हैं ग्रामर के आधार पर। तो we shall take यानी लेंगे, ए डिसीजन लेंगे, क्या लेंगे, डिसीजन, ठीक है, जल्द ही मतलब very soon, V E R Y S double O N, very soon, हम जल्द ही निर्णय लेंगे। तो we shall take a decision very soon, हम जल्द ही निर्णय लेंगे, ठीक है। मुझे कुछ और पैसे लगेंगे, मुझे कुछ और पैसे लगेंगे, तो मुझे मतलब आई शैल, आई शैल, मुझे कुछ और पैसे लगेंगे मतलब आवश्यकता है, तो आई शैल नीड कुछ सम, मुझे कुछ और पैसे लगेंगे, कुछ और, मोर और, सम कुछ और, यानी some more money, M O N E Y. तो आई शैल नीड, मुझे आवश्यकता है यानी लगेगा कुछ और पैसे, तो सम मोर मनी। तो ऐसे आप लोग कर सकते हैं, ठीक है, ट्रांसलेट। और चाहे क्वेश्चन जैसे और भी मैं यदि कह दूँ कि क्या आप, क्या आप जबलपुर, जबलपुर जाएँगे, ये आपका क्वेश्चन वर्ड है, तो इसका आप बता सकते हैं क्या आप, क्या आप, आप मतलब यहाँ पर यू, और यू के साथ लगेगा विल, तो will you. अब आप बोलेंगे क्वेश्चन वर्ड यहाँ पर क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन वर्ड प्रारंभ में है, और जब भी क्वेश्चन वर्ड प्रारंभ में हो तब ट्रांसलेट करते समय उसका हम नहीं लिखते हैं, ठीक है ना। तो will you, क्या आप, will you, क्या आप जाएँगे, गो टू कहाँ, will you go to Jabalpur, क्या आप जबलपुर जाएंगे, ठीक है ना। तो कोई बोलता है yes yes I go to Jabalpur, ठीक है, या I will go, I will go, मैं भी जाऊंगा, या I will go to Jabalpur, ऐसा भी आप आंसर दे सकते हैं। तो आप यदि English भी सीखना चाहते हैं ना तो सबसे पहले ट्रांसलेशन सीखिए और कई सारे एग्जाम्पल आप लोग घर में किया करें, ठीक है। अपने से लिखें कि मैं खेलूंगा, मैं जीतूंगा, मैं आऊंगा, I will come. सामान्य बोलचाल में यदि बोलना है, मैं आऊंगा, बोला कोई कि तुम मैच खेलने आओगे, यस I will come, ठीक है। तुम जाओगे, यस I will go, ठीक है। तुम खाना खाओगे, यस I will eat, ठीक है। और तुम यहाँ पर बैठोगे, यस I will sit, ठीक है। मैं कहूंगा, तुम कुछ कहना चाहोगे, यस I will say, मैं कुछ कहूंगा। तो ऐसे साधारण में मैं आऊंगा, I will come, मैं जाऊंगा, I will go, मैं खाऊंगा, I will eat, मैं बैठूंगा, I will sit, मैं कहूंगा, I will say. तो ये सामान्य बोलचाल में आप इन वाक्यों का प्रयोग कर सकते हैं। साधारण बोलचाल में जब भी आपको बोलना हो शैल का प्रयोग नहीं भी करेंगे कोई दिक्कत नहीं है। जब विशेष कंडीशन हो तब करें, अन्यथा आप विल का प्रयोग करके अपने स्पीच या स्पोकन English में सुधार कर सकते हैं। तो चलते हैं स्टूडेंट, इसको आप लोग जरूर देखें और एक से दो बार देखा करें, और प्लेलिस्ट में और सारे वीडियो हैं ग्रामर के, आप लोग उसे भी देखें। आपको ग्रामर पोर्शन ना पूरा क्लियर कराऊंगा, ये मेरा वादा है। बट आप लोग थोड़ा सा मेरा भी हेल्प करें, लाइक कर दें, अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कर दें, एक दो कम से कम एक दोस्तों को शेयर करें तो काफी है। और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते हैं स्टूडेंट, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।